अरे आग लगे, ये भी कोई ज़िंदगी है। सुबह से चिल्लम चिल्ली पुकार सुन के मैं तो तंग आ गई हूँ। अरे वो भी क्या दिन थे जब मैं गाँव में रहा करती थी। पहले बड़ी सुखी थी मैं। पहले मेरी ज़िंदगी क्या थी और अब क्या हो गई है। शहर में तो लोग भेड़ बकरी की तरह जीते हैं। जीने का असली मज़ा तो गाँव में है।
क्यों? क्या हुआ माँ जी? आज गाँव की बहुत याद आ रही है आपको।
अरे हाँ बहू, शहर का जीना भी कोई जीना है। लोगों की आधी ज़िंदगी तो सड़कों के ट्रैफ़िक में निकल जाती है और यहाँ रखा ही क्या है? एक बात कहूँ, दिल्ली शहर अब पहले जैसा नहीं रहा। क्या माँ, जब देखो गाँव के गुणगान गाती रहती हो। ठीक है, इस बार ना बच्चों के कॉलेज की छुट्टियों में हम सब गाँव चलेंगे, ठीक है? <laughs> हाँ हाँ ये ठीक है।
फिर कुछ दिनों के बाद सारा परिवार अपने गाँव चला जाता है।
अरे वाह हाँ, कितनी ताजी और साफ़ हवा है, कितनी शांति है यहाँ। चल बहू, अब बढ़िया सा खाना बना दे, मज़े से आँगन में बैठ के खाएँगे। हम्म।
सुशीला गाँव का माहौल देख बड़ी खुश होती है। दो दिन के बाद गाँव की कुछ औरतें सुशीला के घर आती हैं।
<laughs> बड़े दिनों के बाद गाँव आई है सुशीला। हमें तो लगा कि तू शहर जाके गाँव को भूल गई। और बतिया, तेरी बहू कैसी है? जरा मिलवा तो उससे।
अरे मेरी बहू तो लाखों में एक है, बड़ी किस्मत वाली हूँ मैं जो मुझे जानकी जैसी बहू मिली है। हमेशा मेरी सेवा में लगी रहती है और आज तक कभी पलट कर जवाब नहीं दिया उसने।
सुशीला की बातें सुनकर सभी औरतें हंसने लगती है।
अरे कुछ भी बोले जा रही है। तबीयत तो ठीक है। तेरी बहू चाँद से आई है क्या? क्यों बहनों, दुनिया की कोई भी बहू अच्छी होती है क्या?
सब औरतें ममता की हाँ में हाँ मिलाती हैं।
अरे मैं तो कहती हूँ, दुनिया की हर बहू सास का खून चूसने वाली डायन होती है, डायन। मैं तो एक बिल में हज़ार सांप के साथ रह सकती हूँ, लेकिन अपनी बहू के साथ।
नहीं रह सकती।
हाँ तूने सही कहा, मेरी बहू तो तेरी बहू से भी दो कदम आगे है।
सब औरतों की बातें सुनकर ममता मन ही मन बड़बड़ाती है।
अरे ये गाँव सुधर गया, लेकिन औरतें नहीं सुधरी। अगर थोड़ी देर और इनकी बेवकूफ़ी भरी बातें सुनूँगी तो मैं सच में पागल हो जाऊँगी।
फिर सुशीला उन औरतों को घर से दफ़ा कर देती है और राहत की सांस लेती है।
अरे बहू, जरा बाम लाके मेरे सर पर तो लगा दे। उन औरतों की फालतू बातें सुनकर मेरा सर चकरा गया है। इस गाँव की औरतों का तो भगवान ही मालिक है।
फिर अगले दिन सुशीला की सास उससे कहती है,
अरे बहू, तू यहाँ क्या आराम फरमाने आई है? आखिर ये तेरा ससुराल है। चल चल, घर के कामों में हाथ बटा। शहर में कुछ काम धाम तो करती नहीं है। जरा अपने आप को तो देख, कितनी मोटी हो गई है।
सारा दिन घर का काम करने के बाद शाम को सुशीला,
हाय मेरी कमर, हाय मेरे पैरों ने तो जवाब दे दिया। आज तो मुझसे मक्खी भी न मारी जाएगी। अरे बहू, जरा आकर मेरे हाथ पैर तो दबा दे।
जी माँ जी, अभी आती हूँ। तभी सुशीला की सास जानकी को रोकते हुए कहती है,
अरे रुक जा बहू, एक दिन काम करके इसको इसकी नानी याद आ गई। हम लोग तो रोज इतना काम करते हैं, कोई ज़रूरत नहीं इसके हाथ पैर दबाने की। सुबह तक सब ठीक हो जाएगा।
सुशीला अपनी सास की बातें सुनकर हैरान रह जाती है। इस तरह धीरे धीरे गाँव आने के बाद सुशीला की परेशानी शुरू हो जाती है। फिर एक दिन
अरे आज तो मैं कपिल शर्मा देखूँगी, क्योंकि आज संडे है।
सुशीला जैसे ही टीवी ऑन करती है, तभी बिजली कट जाती है।
अरे सत्यानाश, इस बिजली को भी अभी जाना था। इतने दिनों से मैं टीवी सीरियल देख नहीं पाई। हमारा देश इतनी तरक्की कर रहा है, अरे पता नहीं ये गाँव कब सुधरेगा।
अरे अब तो दो दिनों के लिए बिजली को भूल जा, ये तो यहाँ रोज की बात है। अब इस अंधेरे में रहने की आदत डाल ले। हाँ।
हे भगवान, अब क्या होगा? ऊपर से इन मच्छरों ने जीना हराम कर रखा है।
दूसरी तरफ़ घर के काम कर करके और बिना किसी सुविधा के सुशीला तंग आ जाती है और उसे शहरी जीवन याद आने लगता है।
क्यों माँ, मज़ा आ रहा है ना? अरे, आपने ऐसी सूरत क्यों बना रखी है? मुस्कुराइए, अब हम गाँव में हैं।
मोहन के साथ जानकी भी अपनी सास की खिंचाई करती है। हाँ हाँ माँ जी, आप ही तो यहाँ की बड़ी तारीफ़ कर रही थी। फिर अभी तो कुछ ही दिन बीते हैं। वैसे भी अब तो आप यहीं रहने वाली हैं ना?
अरे नहीं नहीं बहू, मैं एक दिन और यहाँ रुकी तो मर जाऊँगी। मुझे शहर ले चलो। क्या दिन थे, कितनी सुखी थी मैं वहाँ। <laughs> ठीक है माँ, हम कल ही वापस शहर चले जाएँगे।
इस तरह सुशीला शहर आ जाती है और फिर कभी दोबारा गाँव जाने की जिद नहीं करती।